Hello everyone, welcome back to my channel. Guys, एक और न्यू रीडिंग के साथ मैं आ गई हूँ। कैसे हैं आप सब? I hope कि सभी अच्छे हैं, खुश हैं और अपनी लाइफ में भी आगे बढ़ रहे हैं। तो आज हनुमान जयंती है। आप सभी को मेरी तरफ से हनुमान जयंती की बहुत बहुत शुभकामनाएं। आज के दिन हनुमान बाबा का जन्म हुआ था, तो जयंती तो नहीं कहना चाहिए, जन्म उत्सव कहना चाहिए। और तो आज के दिन मैं आप सभी के लिए बहुत स्पेशल रीडिंग लेकर आई हूँ। हनुमान जी की तरफ से आपके लिए guidance, अर्जेंट Messages, वो आज के दिन आपको क्या बताएंगे, क्या आपके साथ बातें शेयर करेंगे, जो भी आपको सुनने की ज़रूरत है। तो आज की रीडिंग बहुत ही हेल्पफुल रहेगी आप सभी के लिए, क्योंकि ये जो Messages आपके लिए आ रहे हैं वो हनुमान बाबा जी की तरफ से आ रहे हैं। तो स्टार्ट करते हैं रीडिंग बिना देर करें और देखते हैं आपके लिए क्या guidance या क्या अर्जेंट Messages आ रहे हैं उनकी तरफ से। ये Timeless reading है गाइस, जब भी आप यहाँ तक पहुँचे आप देख सकते हैं, ठीक है। जिस भी दिन आप यहाँ पहुँच रहे हैं आप आराम से देखिए, रीडिंग आपको बहुत हेल्प कर सकती है। अब स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि क्या अर्जेंट Messages आपके लिए आ रहे हैं। Nine of cups, wow. अच्छा, अर्जेंट Messages, guidance के साथ साथ हो सकता है Blessings भी हनुमान बाबा आपको दें आज के दिन, क्योंकि पहला ही कार्ड इतना खूबसूरत आया है, नाइन ऑफ कप्स। दूसरा है पेज ऑफ वॉन्ड्स। चलो ये कार्ड आ रहा है, wow, ace of cups. Hmm, ace of cups, okay, ये कार्ड आ रहा है, wow, two of cups, moon. Hanuman Baba ji की बहुत कृपा है हम सभी के ऊपर, और जो हमें अब वो आगे देने वाले हैं वो बहुत बहुत ही खूबसूरत है। मुझे लगता है मुझे और कार्ड्स की ज़रूरत नहीं है, मैं इतने में ही बता दूंगी आपको उनकी तरफ से क्या Messages आ रहे हैं। चलो फिर भी दो कार्ड और ले लेते हैं। हम्म, दो तो एसिस के ही कार्ड आ, ओ वाह, एक और कार्ड आ गया, star, oh my god, star card. हाँ, सही किया मैंने, मुझे कार्ड्स लेना चाहिए ना दो। अभी एक और कार्ड की यहाँ ज़रूरत है, रो पूरा करना है हमें। ओके, और क्या ब्लेसिंग आ गया ना अपने आप, मुझे अपने आप ही कार्ड चाहिए था, मुझे खुद से नहीं लेना था। टावर, ओके, तो ये जो टावर कार्ड आया है ये भी एक मैसेज लेकर आया है। और देखो टेम्परेंस का कार्ड है बॉटम ऑफ द डेक से। सारे के सारे कार्ड्स आप देख सकते हैं कितने खूबसूरत हैं। यहाँ तक कि बॉटम ऑफ द डेक से भी कार्ड जो आया है वो बहुत ही अच्छा है, ठीक है। एक कार्ड जो टावर है वो हमारे लिए उतना अच्छा कार्ड नहीं है, लेकिन इसके पीछे एक बहुत अच्छा मैसेज है जो मैं आपको बताऊंगी। गाइस पहला ही कार्ड था ना, वो था नाइन ऑफ कप्स, यानी कि आज के दिन उनके बर्थडे के दिन, ठीक है, हनुमान बाबा जी के बर्थडे के दिन मुझे लगता है वो आपको आपकी कोई बहुत बड़ी जो विश है ना उसका वो पूरी हो जाए, उसी का आशीर्वाद आज के दिन आपके पास आया है। क्योंकि इस कार्ड के ठीक नीचे ही ना एस ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है और आप देख सकते हैं कि बाबा का अगर ये हाथ है तो उनके हाथ में एक उपहार है, यानी कि एक गिफ्ट है, एक ब्लेसिंग है आपके लिए। और वो देखो नाइन ऑफ कप्स के ठीक नी-, नीचे ही एक कार्ड था, तो ये दोनों कार्ड तो बता रहे हैं कि आपकी बहुत बड़ी इच्छा पूरी हो जाए उसके लिए बाबा का आशीर्वाद आपको मिल चुका है। आप ये मान के चलें। जो भी आज इस रीडिंग को देख रहे हैं, सबसे पहली बात तो यही है कि आपके पास इनका आशीर्वाद आ चुका है। आपकी बहुत बड़ी जो ड्रीम है वो आपकी पूरी हो जाएगी, आपको ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। सबसे पहली बात तो ये है, आप टेंशन फ्री होकर काम कीजिए। कृपा आपके ऊपर बाबा जी की बहुत ज़्यादा आ चुकी है और वो शायद बहुत टाइम से आपको देख रहे होंगे, आप परेशान हैं, मेहनत कर रहे हैं, तो, अम, यहाँ पर जा जो आप जिस भी भगवान में बिलीव करते हैं, हो सकता है कि अ, हनुमान बाबा जी उन्हीं का रूप लेकर आपके सामने आएंगे या फिर अपना आशीर्वाद आप तक पहुंचा रहे हैं। मैं हनुमान बाबा में बहुत बिलीव करती हूँ, बहुत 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 ज़्यादा बिलीव करती हूँ। और एक फैक्ट मैं आपको और बताती हूँ, अगर आप कृष्णा भक्त हैं, ठीक है, अगर आप लॉर्ड कृष्णा को बहुत मानते हैं, तो हनुमान जी तो खुद ही उनके साथ साथ आपके पास आ जाएंगे और वो आपको अपना आशीर्वाद भी देंगे, guidance भी देंगे और protection भी देंगे। क्योंकि जो नारायण जी के भक्त हो जाते हैं तो उनको, अ, हनुमान जी का आशीर्वाद तो अपने आप ही मिल जाता है, ठीक है। तो ये तो बिल्कुल सच बात है। तो इस टाइम मुझे लगता है हनुमान बाबा जी आपसे बहुत खुश हैं, इसीलिए इतने अच्छे कार्ड्स भी उन्होंने दिए हैं आपके लिए। और वो आपको ना अब जो भी, अ, हार्डशिप्स आपकी लाइफ में बच गई है वो इन्हें भी हटाने के लिए आपके इनर वर्क में आपका साथ देंगे, ठीक है। अब आप, अब आप देखना, मुझे तो लगता है या तो आपको, अ, हनुमान बाबा जी बहुत ज़्यादा दिखाई पड़ रहे हैं, चाहे कैसे भी आपके फ़ोन की स्क्रीन पर या उनका मंदिर आपको दिख जाता है या वो आपके टीवी स्क्रीन पर आ जाते हैं, ठीक है। तो इसका मतलब है वो आपके साथ हैं ऑल द टाइम और आपको protection दे रहे हैं। अब आपकी हीलिंग में भी आपका साथ देंगे, आपकी हीलिंग और अच्छे से हो जाए, आप और आगे बढ़ें लाइफ में, वो आपका साथ नहीं छोड़ेंगे, ठीक है। जब तक आपके काम पूरे नहीं हो जाते आशीर्वाद बना रहेगा, उसके बाद भी बना रहेगा, लेकिन अभी बहुत ज़्यादा ज़रूरत है आपको उनकी, तो वो आपके साथ ही खड़े हैं, ठीक है। दूसरा बहुत अच्छा कार्ड ये दिखा कि आप देख सकते हैं स्टार का कार्ड है। स्टार कार्ड हमें हमारी विशेष दिखा रहा है, तो आपकी विशेष तो वैसे ही अब पूरी होगी, हंड्रेड परसेंट पूरी होगी। जो रुकावटें थी, जो ब्लॉकेजेस थे, वो ना एंड है। देखो ये कार्ड सबसे एंड में आया है, मतलब कि जो ब्लॉकेजेस हैं, जो ऑब्स्टेकल्स जो आप फेस कर रहे हैं लाइफ में, वो अब उनका एंड होने वाला है, आप ये समझ लीजिए, ठीक है। बिल्कुल फिनिश हो जाएगी ये सारी चीज़, चीज़ें जो आपको परेशान करती है। अब आपका टाइम आ गया है कि आप एक ऐसी मुकाम पर पहुंच जाएं जहां पर आप दुनिया को बहुत अच्छे से देख सकें। एक आपने ना बहुत काम करा है, बहुत सफ़र करा है, तो कहते हैं ना जब हमने बहुत मेहनत कर ली, बहुत काम कर लिया, तो अब दुनिया को देखने का नज़रिया बदल गया। जैसे एक इंसान जब पहाड़ पर चढ़ता है, कितनी मेहनत का काम है, कितना उसको अपना खून पसीना एक करना पड़ता है, लेकिन जब वो टॉप पे पहुंचता है उसे कितना सुंदर व्यू दिखाई पड़ता है। तो सेम वही चीज़ आपके साथ हो रही है, आपका एफर्ट्स, आपकी मेहनत। अब आप देख सकते हैं आप कितने प्राउड फील कर रहे हैं, आप कितना अच्छा फील कर रहे हैं। आज से ही आपके सारे दुख मुझे तो लगता है ख़त्म होने वाले हैं। आपके इंट्यूशन ने भी आपको काफ़ी आज गाइड करने की कोशिश करी है, बट आप इग्नोर कर रहे थे तो उसमें गलती आपकी है। कुछ न्यू बिगनिंग आपके पास आ रही है, नो डाउट। दो दो एसिस के कार्ड्स हैं। आपको आशीर्वाद के साथ साथ अगर आपका लव कनेक्शन भी मुसीबत में है या ख़तरे में है या नहीं बातचीत हो रही है, तो वहाँ से भी मुझे लगता है काफ़ी ब्लेसिंग्स, अबंडेंस आपको मिलेगी। आपके, आपकी लव लाइफ पर भी बाबा का हाथ है, ठीक है, आशीर्वाद है। और आप देख रहे हैं सिक्स ऑफ कप्स का कार्ड यही है कि जो चीज़ें आपके लिए बनी हैं, जो आप कॉन्ट्रैक्ट बनाकर आए हैं डिवाइन के साथ, वो आपको मिलेंगी अब, ठीक है, मिलनी शुरू हो जाएगी। सिक्स ऑफ कप्स ये भी बता रहा है कि आपकी जो भी पुरानी यादें हैं आपके पार्टनर के साथ, आप दोनों ही याद कर रहे हो, आप दोनों ही एक दूसरे को मिस कर रहे हो, ठीक है। आपका जिनके भी साथ कनेक्शन है या आप जिनसे प्यार करते हैं, ठीक है, वो पर्सन अपना डिसेप्शन हटा के आपके पास आएंगे, बातें भी करेंगे, ठीक है। आपके पास आपकी लव लाइफ में भी आशीर्वाद है, ठीक है। और ये स्टार कार्ड बता रहा है कि आपकी खुशियाँ जो भी है, आपकी जो विशेज़ हैं वो आपको मिलकर रहेगी। तो ये रीडिंग बहुत खूबसूरत आ गई है इस टाइम, और बाबा जी ने बहुत अच्छे कार्ड्स भी दिखाए हमें, और साथ ही साथ जो मैसेजेस आ रहे हैं वो भी बहुत ही सुंदर हैं, और आपके सपने भी पूरे मुझे होते हुए दिख रहे हैं। और जो बच थोड़ा बहुत अगर टाइम लगेगा तो अब इस टाइम में जब तक आपका गोल पूरा नहीं हो जाता, बाबा आपके साथ ही रहेंगे, हनुमान बाबा जी आपके साथ रहेंगे, आप ये बिल्कुल मान के चलें, ठीक है। तो बहुत टफ टाइम था, आपने सरवाइव कर लिया, आपने देख लिया। अब आगे आप समझ लीजिए कि हनुमान बाबा जी ने आपका हाथ पकड़ लिया है, ठीक है। अब वो आपका हाथ छोड़ेंगे नहीं, आपको सहायता भी देंगे, आपको guidance भी देंगे, आपको आशीर्वाद भी देंगे, सब कुछ मिलेगा आपको। बहुत सुंदर कार्ड आए हैं।
और देखते हैं और क्या आपके लिए है। एनवी, आप ना ये मत सोचना कि दूसरों को जल्दी मिल गया, आपको लेट से मिला, ठीक है? ये सारी चीज़ें मत सोचना, क्योंकि ये सोचना सही नहीं रहेगा बिल्कुल भी किसी भी हालत में। आपकी जर्नी है, आपकी डिवाइन टाइमिंग है, आ जाएगी आपके लिए भी, don't worry. Okay, man holding a coin. आप अपने पेंटिकल्स, अपने career पर ही ज़्यादा से ज़्यादा focus रखिए। आपके पर्सन भी यही कर रहे हैं, आप भी यही कीजिए इस टाइम, ठीक है। आर्कएंजल कैम्यूल भी आपके साथ है, आपकी लाइफ में पॉजिटिविटी लाने की पूरी पूरी कोशिश कर रहे हैं। और आप देखो, इस जगह आप ज़्यादा देर तक नहीं खड़े होगे, अब आप आगे बढ़ोगे लाइफ में। और आपको ना बटरफ्लाईज भी दिखी हैं, बहुत दिख रही हैं गाइज, मुझे ऐसा लग रहा है, बिल्कुल दिख रही हैं आपको, कलरफुल बटरफ्लाईज दिख रही हैं। Woman holding a heart, number 44, master number, and man holding a heart. दोनों अपने अपने काम पर आप focus कर लो। देखो हमारे पास कपल तो पहले ही था ना, टू ऑफ कप्स। अपनी हीलिंग पर focus कर लो, आपकी जो मन्नतें आप मांग रहे हो वो सब डिवाइन सुन रहे हैं, पहुंच रही है आपकी आवाज़ वहां तक। देखो कपल तो हमारे पास यहाँ पर भी आ गया है। तो यस गाइज, आप एक बा-, एक बात सोचो, आप दोनों ने एक दूसरे को अपना दिल दिया हुआ है, आप दोनों ने एक दूसरे से प्यार करते हो, तो इस प्यार को कम मत समझना। डिवाइन love है, सोल कनेक्शन है, तो आप दोनों बहुत प्यार करते हो एक दूसरे से और भगवान का आशीर्वाद भी अब आपके प्यार को मिल रहा है। एक चीज़ और है, एस ऑफ कप्स कार्ड ना ये भी बता रहा है, जो अपने डिवाइन काउंटर पार्ट का वेट कर रहे हैं, जो बिल्कुल सिंगल हैं बहुत टाइम से, उनकी लाइफ में, आपकी लाइफ में अब आपके प्यार आ सकते हैं, आपका सच्चा प्यार आ सकता है, ठीक है। इसके चांसेस भी बहुत ज़्यादा हाई दिख रहे हैं। अब यहाँ से कुछ देख लेते हैं और क्या आपके लिए आ रहा है। यहाँ से आपके लिए क्या guidance है ये भी मैं पता कर लेती हूँ। कुछ कार्ड्स यहाँ से आ गए हैं। ओके, चलो इनको देख लेते हैं। ओके, माउंटेन रोड, मैं तो देखो माउंटेन की बात कर रही थी। You are on the road to success. Yes, आपने इसको चढ़ने में बहुत टाइम लगाया, बहुत मेहनत करी है, तो लेकिन ये आपको सक्सेस की तरफ ही लेकर जा रहा है। अब जितनी ऊंचाई पर आ गए ना, तो अब हनुमान बाबा जी देख रहे हैं कि आपको सपोर्ट की ज़रूरत है, आपको, अ, protection की ज़रूरत है, तो वो अपना फ़र्ज़ पूरा निभा भी रहे हैं, आपके पास आ गए हैं आपको अपना protection देने।
Okay, new opportunities, possibilities and paths opening up, यानी कि आपके पास आपके पाथ्स ओपन हो रहे हैं, जो रास्ता बंद था बहुत टाइम से वो अब खुलेगा, ठीक है, जिसका आप बहुत टाइम से वेट कर रहे थे। और गाइज एक चीज़ और मैं आपको बता दूं कि वार्निंग, एक आपके लिए ना वार्निंग आ रही है, warning you of a person either now और in the near future. Near future में या फिर अभी कोई ऐसा पर्सन है जो आपके सपनों के अगेंस्ट आपको, अम, बोल रहा है कि आपको ये नहीं चीज़ करनी चाहिए, ऐसे करना चाहिए, तो उसको थोड़ा सा इग्नोर करके चलना पड़ सकता है आपको, ठीक है। लेकिन देखो आपकी लव लाइफ भी इम्प्रूव हो जाएगी। Deep love, affection and caring, यानी कि आपके लिए जो भी आपके पार्टनर हैं वो आपको प्यार भी करेंगे, अफेक्शन भी दिखाएंगे, केयर भी दिखाएंगे, ठीक है। ये वाला कार्ड भी यहाँ पे बता रहा है रोमांस, सेलिब्रेशन, पार्टी। तो हो सकता है अब आगे चलकर आपके पास रोमांस आ रहा है, सेलिब्रेशन आ रहा है और पार्टी भी आ रही है, क्योंकि बहुत टाइम से ना आपने सेलिब्रेट ही नहीं करा, तो अब कब तक आप भी ऐसे मुरझाए हुए से रहोगे। आपको भी हक है कि आप भी अपनी लाइफ एंजॉय करें। तो अब आपके पास जब आशीर्वाद आ गया तो अब आपकी ज़िंदगी अच्छी भी होती जाएगी। Romance is in the air, तो ठीक है, तो रोमांस भी आपकी लाइफ में आ रहा है। तीन कार्ड आपकी लव लाइफ से रिलेटेड यहाँ पर आए हैं जो कि बहुत अच्छे हैं। एक छोटी सी वार्निंग आई है, बाकी आपको, आपके लिए पाथ ओपन हो रहे हैं, ठीक है, डोर ओपन हो रहे हैं और आप जिस तरीके से मेहनत करते हुए आगे बढ़ रहे हो तो ये इंडिकेशन है कि आप सक्सेस की तरफ ही आगे बढ़ रहे हो। टेम्परेंस थोड़ी बहुत हीलिंग अभी आपको और करनी है, बट आप कर लोगे बहुत आराम से। बाकी तो बहुत सारी Blessings और सपोर्ट हनुमान बाबा जी की तरफ से आपके पास आ चुका है, और नहीं आया तो बिल्कुल आज ही आ जाएगा, ठीक है। इस रीडिंग को क्लेम करें और, अ, जय श्री राम के साथ ही हनुमान बाबा जी का नाम लेना, ठीक है, कमेंट में, और, अ, सच्चे मन से लिखना, ठीक है, और चेहरे पे स्माइल, अ, रख कर, कर, अ, लिखना आप, ओके। सबकी मनोकामनाएं पूरी होगी, सभी को बाबा जी का साथ भी मिलेगा, सपोर्ट मिलेगा, आशीर्वाद मिलेगा, ठीक है। अपना, अपना विश्वास रखिए उन पर कि वो सारी चीज़ें अच्छी करेंगे हमारी लाइफ में, और हमें बहुत जो डिफ़िकल्टीज़ हैं हमारी लाइफ में और जो सिचुएशन जिनमें हम स्टक हैं वहाँ से हमें बाहर भी निकालेंगे, ठीक है। इस तरह से आप, अ, सोच कर मन से लिखना, ठीक है। जय श्री राम एंड, अ, अ, जय हनुमान बाबा जी। जो भी आपको लिखना चाहे आप अपने वर्ड्स में लिख देना, ठीक है, लेकिन यस बहुत आराम, बहुत ही, अ, श्रद्धा के साथ, ठीक है, ट्रस्ट के साथ आपको लिखना है, okay. This is your reading और अभी के लिए बस इतना ही गाइज, बाय, टेक केयर।